सरकार बनाने की लालसा में भाजपाने अपना लोकसवा का गनित भी सारा खुराब कर लिया हम निमंस्तर की राजमिती में ना हम विश्वाश रखते हैं ना हम करेंगे करना कह से आई है क्या उनकी प्रिश्ट फूमें है हमें इन बातों से कोई सारुकार नहीं है हमें तो यह है कि यह जो हमारी सीथ है मंदी, कुलू और बाकी ट्राइबल अलाका यहां पर आता है इनके विकास के लिए क्या होना है कुछ लोग इस चुनाब को जो है की दिशा बढ़काना चाहते हैं हमारा ऐसा को भी मकसद दिये शुद्ध तोर पे मुद्धों की राज़िती होगी और भात्य जन्ता पार्टी के लोगों ने हिमाचल परदेश की सरकार गिराने की एक असफल कोशिश की और उसमें नेता प्रतिपर्ट से जाराम ठाकुल्टी भी एहम भूमिका रही वो समें से पहले शॉट कट से जो है सक्ता पे काबिज होना चाते थे लेकिन नहीं हो पाए हम ने उन्से भी कहा है कि अब भात्य जन्ता पार्टी परदेश में एक्सपोज हो गई है कि उन्होंने परदेश की सरकार गिराने के लिए साजिशें रखी शुर्यातर किया लेकिन सरकार हमारी नाकेवल बची है लेकिन सरकार अब स्थिर है स्थाई है टिका हुए और ये सरकार लंबे अर्से तक चलेगी क्योंकि आप देखते हैं कि हमारे पास इसमें 34 MLA है और बीजेपी के पास 25 MLA है नौ का अंतर है नौ के अंतर को किसी भी स्थिती में कोई भी चुनाबी गनित जो है उसमें भारत्य जनता पार्टी की सरकार हिमाजल परदेश में नहीं बन सकती और अगर ठासट का भी हाउस होगा अगर ये 6 सीटों के चुनाब के बाद ठासट के हाउस में भी हमें तो एक सीट की जरूरत है उनको 10 की चाहिए 10 चाहिए इलेक्शन अभी 6 पे हो रहे हैं उनकी सरकार कहां से बन जाएगी जो बार बार कहते हैं कि हम चाजून को सरकार बना लेंगे कोई सरकार की संभावना नहीं है भात्य जनता पार्टी के नेताओं को अराम से बैठ जाना चाहिए और मैं तो यह कहूँगा सरकार बनाने की लालसा में भाजपा ने अपना लोकसभा का गनित भी सारा खराब कर लिया और अब कांगर्स पार्टी बहुत अच्छी फाइट में है बहुत अच्छी नतीजे आएंगे दो कंडिडेट हमने गोशित कर दी है शिमला और मंदी के दो कंडिडेट हम इस नेक्स वीक में हम गोशित कर देंगे और उसके बाद जो हमारी छे सीटे हैं जिन पर चुनाब हो रहा है लोगों में तो आकरोश है इस बात का की सरकार गजाने का प्रयास हुआ और लेकिन भात्य जनता पार्टी के लोग भी जिन लोगों को टिकतें दी हैं भाजपा ने जिन को टिकतें दी हैं भाजपा के लोग भी उनको बरदाश्ट ने कर पा रहे हैं और हमारे से ज़्यादा काम जो है